नमस्कार, TV9 डिजिटल में आपका स्वागत है। मैं हूं शिवेंद्र। पिछले काफ़ी समय से आपसे मुलाकात नहीं हो पा रही थी, आपसे जुड़ नहीं पा रहा था और इसकी वजह थी ओलंपिक्स। हालांकि ओलंपिक्स के भी सारे अपडेट हमारी टीम ने आप तक पहुंचाए, लेकिन मैं थोड़ा आ, जुड़ नहीं पाया, समय नहीं निकाल पाया। लेकिन अब आ, cricket series Bharat versus England तीसरा टेस्ट मैच, इसकी एक कहानी लेकर आज आपके पास आया हूं और ये वायदा भी है कि अब लगातार आपसे मिलता रहूंगा, बातचीत करता रहूंगा, खेल की बातें ज़रूर होंगी। तो अब जो कहानी है वो ये है कि बुधवार से भारत और इंग्लैंड के बीच पांच टेस्ट मैच की सीरीज़ का तीसरा टेस्ट मैच शुरू होना है। अभी तक सीरीज़ का जो अपडेट है वो ये है कि भारतीय टीम एक शून्य से आगे है। पहला टेस्ट मैच भी अगर भारतीय टीम का साथ मौसम ने दिया होता तो भारतीय टीम अभी इस सीरीज़ में दो शून्य की बढ़त ले चुकी होती, क्योंकि इंग्लैंड की टीम पर पहले टेस्ट मैच में भी हार का खतरा मंडरा रहा था। आखिरी दिन भारतीय टीम को जीत के लिए सिर्फ डेढ़ सौ रन के आसपास का स्कोर चाहिए था, लेकिन मैच में एक भी गेंद नहीं फेंकी जा सकी आखिरी दिन। नतीजा मैच ड्रॉ रहा। लेकिन इसका जो आ, इसका जो नुकसान था वो भारतीय टीम ने दूसरे मैच में पूरा किया और उन्होंने बहुत ही शानदार तरीके से इंग्लैंड को लॉर्ड्स टेस्ट मैच में हराया। ऐतिहासिक जीत थी वो भारत के लिए। और अब भारतीय टीम जा रही है खेलने लीड्स में। अब जो कहानी है आज के इस वीडियो की वो ये है कि आखिर क्यों उन्नीस साल पहले की एक ऐसी याद है जो इंग्लैंड की टीम के खिलाड़ियों को डरा रही है लीड्स टेस्ट मैच से पहले। और वो कहानी ये है कि दरअसल भारत और इंग्लैंड के बीच लीड्स के मैदान में यानी हेडिंगले में जो आ, पिछला टेस्ट मैच हुआ था 19 साल पहले 2002 में, उसमें इंग्लैंड की टीम को बहुत बड़ी हार का सामना करना पड़ा था और वो हार थी एक पारी और 46 रन से। अगर कोई भी टीम, टेस्ट cricket खेलने वाली टीम, अपने घर में पारी की हार का सामना कर रही है तो आप ये समझ सकते हैं कि उसकी विरोधी टीम ने किस तरह से उसको आप खेल के तीनों डिपार्टमेंट में बिल्कुल वॉश आउट किया, बिल्कुल धो दिया। तो ये वो डर है जो इंग्लैंड की टीम के खिलाड़ियों के मन में है बुधवार से शुरू होने वाले टेस्ट मैच से पहले ही। अब उस टेस्ट मैच की थोड़ी सी आपको याद दिलाता हूँ। वो टेस्ट मैच आपको याद ज़रूर आ जाएगा क्योंकि वो टेस्ट मैच बहुत खास था एक बहुत बड़ी वजह से। सौरव गांगुली भारतीय टीम के कप्तान हुआ करते थे। भारतीय टीम ने टॉस जीता और उसके बाद भारतीय टीम बल्लेबाजी करने उतरी। वीरेंद्र सहवाग जल्दी आउट हो गए, लेकिन उसके बाद नंबर तीन पर आए राहुल द्रविड़। और राहुल द्रविड़, जिनको हम सब जानते हैं, हम उनको भारतीय टीम की बल्लेबाजी की दीवार कहा करते थे, उन्होंने शानदार बल्लेबाजी की। लगभग लगभग सात घंटे वो क्रीज पर रहे और उन्होंने बनाए 148 रन। इसके बाद क्या हुआ? इसके बाद नंबर चार पर आए सचिन तेंदुलकर, जिनको हम जानते हैं cricket की जो रिकॉर्ड बुक है उसमें संभवतः हर बड़ा रिकॉर्ड उनके नाम पर है, और उन्होंने भी सात घंटे बल्लेबाजी की और उन्होंने बनाए 190 से ज़्यादा रन।
अब बारी थी कप्तान सौरव गांगुली की, तो वो भला क्यों पीछे रहते। उन्होंने भी बनाए 148 रन, माफ़ कीजिएगा 128 रन, और आप उनकी जो स्ट्राइक रेट थी वो और बेहतर थी। मतलब राहुल द्रविड़ और सचिन तेंदुलकर के मुकाबले उन्होंने ज़्यादा तेज़ गति से रन बनाए। हालांकि टेस्ट मैच में स्ट्राइक रेट का बहुत कोई मैटर नहीं करता, लेकिन बैक टू बैक लगे इन तीनों शतकों की बदौलत भारतीय टीम में स्कोर बोर्ड पर जोड़ दिए 628 रन और इस स्कोर पर भारतीय टीम ने डिक्लेयर किया था। अब दुनिया की कितनी भी बड़ी टीम हो, उसका कितना भी बड़ा बल्लेबाज हो, जब सामने स्कोर बोर्ड पर सवा छः सौ से ज़्यादा रन दिखाई दे रहे हैं तो वो दबाव होता ही है और इसी दबाव का फ़ायदा उठाया भारतीय गेंदबाजों ने और इंग्लैंड को पहली पारी में भारतीय टीम ने समेट दिया 300 रन के भीतर भीतर 273 रन पर। और उस मैच में हरभजन सिंह, अनिल कुंबले ने तीन तीन विकेटें ली थी। अब दूसरी पारी भी बड़ी दिलचस्प थी क्योंकि यहाँ दूसरी पारी में नासिर हुसैन, यानी जिनका जिक्र मैंने थोड़ी देर पहले किया था, बहुत बड़े बल्लेबाज हैं और इंग्लैंड की टीम के सफलतम कप्तानों में हैं, उन्होंने दूसरी पारी में काफ़ी संघर्ष किया, बहुत शानदार शतक लगाया। उनका हर एक शॉट बहुत, जिसको कहते हैं ना कि एक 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 जवाब था भारतीय गेंदबाजों के लिए कि मैं अभी मैदान पर हूँ। लेकिन cricket का खेल है, इसमें आपको सिर्फ अकेले बल्लेबाजी नहीं करनी होती, बल्कि विकेट के दूसरे छोर पर भी आपको चाहिए होता है साथी बल्लेबाज जिससे होती हैं साझेदारियां। तो संघर्ष तो किया नासिर हुसैन ने, लेकिन उन्हें विकेट के दूसरे छोर पर कोई साथी नहीं मिला। नतीजा, दूसरी पारी में इंग्लैंड की टीम 300 रनों के पार तो पहुंची, लेकिन बावजूद इसे उसको एक पारी और 46 रनों से हार का सामना करना पड़ा। वही जो आंकड़े हैं वो अब भी इंग्लैंड की टीम के कप्तान Joe Root और उनके बाकी खिलाड़ियों के कान में गूंज रहे हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि अगर यहाँ पर बाजी गई तो पांच टेस्ट मैच की सीरीज़ है, ये तीसरा टेस्ट मैच है, इसका सीधा मतलब होगा ये कि अगर भारतीय टीम तीसरा टेस्ट मैच जीत जाती है तो फिर उसे इस सीरीज़ में हराया नहीं जा सकता है और बाकी के दो टेस्ट मैच में फिर निश्चित तौर पर जो आ, पलड़ा भारी होगा सीरीज़ को जीतने के लिहाज से वो भारत का ही होगा। तो साल भले ही 19 बीत गए हैं, लेकिन ज़ख्म अभी भी ताज़ा हैं इंग्लैंड की टीम में, इंग्लैंड के कप्तान में।